Cyber kidnapping ये जो वर्ड है ये शायद आपने पहली बार सुना होगा, लेकिन अगर सुना भी है तो इसका इन डेप्थ नॉलेज आपको ना हो। तो हम लोग पूरी डिटेल में देखेंगे और इसका एक रियल Case Study में मैं आपको बताऊंगा कि उताह में जो है एक रियल जो रैंसम लिया गया, कितनी ज़्यादा अमाउंट थी वो इंडियन रुपीज़ में, और ये किडनैपिंग का पूरा प्रोसेस भी आपको समझाऊंगा, कहाँ हुआ, कैसे हुआ और इसको कैसे परफॉर्म करते हैं और फैमिली को कैसे यकीन दिलाया जाता है कि हाँ उनके बच्चे जो हैं सच में किडनैप हो चुके हैं। तो पूरी की पूरी जानकारी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये जो है मामला अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों आया। तो एक चाइनीज़ स्टूडेंट जो है उसको साइबर किडनैप किया गया उताह में, और वो जो है हैज़ बीन फाउंड सेफ, मतलब सेफ तो था वो, लेकिन उसके लिए उसके पेरेंट्स को अस्सी हज़ार डॉलर बोले तो लगभग समझो सिक्सटी सिक्स लाख इंडियन रुपीस देने पड़े। ओके, तो क्या हुआ कि मैं आपको पूरी स्टोरी समझाता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि Cyber Kidnapping होती कैसे है, कैसे करते हैं, कैसे उसको कन्विंस किया जाता है। और सबसे बड़ी बात है कि किडनैपर जो किडनैप होता है उसके आसपास रहते भी नहीं है। तो ये पूरा प्रोसेस क्या है, बहुत ही जो है खतरनाक तरीके से इसको अंजाम दिया जाता है। तो एक चाइनीज एक्सचेंज का स्टूडेंट था जो विक्टिम बना रिसेंटली Cyber Kidnapping का। उसको जो है कहाँ उसको पाया गया कि रूरल उताह में पाया गया, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि अनहार्म्ड, बोले तो उस पर जो है किसी तरह का उसको हार्म नहीं पहुंचाया गया फिजिकली, बट जो इसमें मेंटल लेवल, मेंटल जो टॉर्चर होता है ना, उसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि सोचो खुद एक बंदा खुद को आइसोलेट कर रहा है, जैसे जैसे उसको बताया जा रहा है वैसे वैसे करना पड़ता है। तो एक सत्रह साल का बच्चा जो रिपोर्ट किया गया मिसिंग है दिसंबर अट्ठाईस से, और जब तक उसको पुलिस ने ट्रेस किया तब तक उसके पेरेंट जो हैं चाइना से अस्सी हज़ार डॉलर, बोले तो जैसे मैंने आपको बताया इंडियन रुपीस में more than sixty five lakhs rupees paid कर चुके थे। और वो एक टेंट में मिला चालीस किलोमीटर दूर ब्रिगम सिटी से, जहां पे जो उसने खुद को सेल्फ आइसोलेट, मतलब अकेला था वो, फिर भी जो है उसको लग रहा था कि वो किडनैप हो चुका है। ये सारा प्रोसेस कैसे हुआ मैं आपको अब बताता हूँ। देखो Cyber Kidnapping क्या होती है, तो Cyber Kidnapping एक इस तरह का क्राइम है जहां पे किडनैपर्स कन्विंस करते हैं। जैसे देखो सोलह सत्रह अठारह जो है एक टीनेज उम्र होती है, आपको भी पता होगा, आपने भी जो है कई तरह के कांड किए होंगे, कन्विंस हुए होंगे लोगों से। तो उसी तरह जो है वो उनको जो है मैनिपुलेट करते हैं, जैसे बोले तो कि साइकोलॉजिकली उनको मैनिपुलेट करते हैं और उसको जो है कई तरह के इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि ऐसे करना होगा वैसे करना होगा। कई बार तो मैनिपुलेशन से, कई बार उसको एज अ गेम, गेम के तौर पे बताया तुम ऐसे करो वैसे करो, या फिर उनको जो है किसी तरह से ब्लैकमेल करके जो है उनको हाइड होने बोला जाता है, उनको उनके घर से या फिर वो हॉस्टल में है या कहीं बाहर पढ़ाई कर रहे हैं, जहाँ भी हैं उनको जो है छुपने को उनको ही बोला जाता है, वो खुद से ऐसा करते हैं। एंड फिर जो ये किडनैपर्स हैं उनके लव्ड वन बोले तो पेरेंट्स को, माँ बाप को, जो गार्जियन है उनको कांटेक्ट करते हैं फॉर द रैंसम, बोले तो जो है कुछ पैसे के लिए। देन वो विक्टिम क्या है, वो जो है वाया ऑनलाइन, चाहे वो व्हाट्सअप हो, फेसबुक हो या जो भी उस कंट्री में जो मोड ऑफ कम्युनिकेशन है उसके थ्रू उनसे पिक्चर्स मंगवाते हैं ताकि वो उस तरह से दिखें कि वो जो है बीइंग हेल्ड कैप्टिव, मतलब कि जो है उनको वो प्रॉब्लम है, मतलब वो आ, किसी तरह की नज़रबंद या किसी तरह से उनको बंद करके रखा गया है। एंड उनको दिखाते हैं कि वो बाउंड और गेज्ड है, मतलब बंधे हुए हैं या फिर जंजीरों में हैं, इस तरह से जो ये इस तरह के फोटोज़ उनकी फैमिली को शेयर किए जाते हैं। तो जब फैमिली देखती है तो उनको थोड़ी लगेगा कि मेरा बच्चा खुद से इस तरह से अपने आप को बांध के बैठा है, तो वो लोग डर जाते हैं। तो यहाँ पे दोनों पार्टी बिलीव करती है कि उनके जो हैं लव्ड वन को अगर नहीं उन्होंने रैंसम अमाउंट दिया तो उनको हार्म किया जाएगा, या फिर उस तरह से नहीं करेंगे जैसे कि किडनैपर बोल रहे हैं तो उनको जो है आ, कई तरह की जो है पनिशमेंट दी जा सकती है, राइट। तो क्या होता है किडनैपर, मैंने आपको बताया फिजिकली प्रेजेंट नहीं है, ये पूरा का पूरा जो फंडा है, ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो चल रहा है ये सब ऑनलाइन मोड में हो रहा है, राइट। तो किस तरह से मॉनिटर करते हैं जो किडनैपर्स हैं, वो मॉनिटर करते हैं वाया ऑनलाइन वीडियो कॉल। आपको पता है कितना आसान है आज के डेट में वीडियो कॉल, व्हाट्सअप पे रहना, इंस्टा है, फेसबुक है, हर जगह वीडियो कॉल की फैसिलिटी है। तो ये इस केस में उताह के जो बच्चे के केस में क्या हुआ कि उनके पेरेंट्स को पिक्चर भेजा गया indicating that he had been kidnapped, मतलब कि वो किडनैप हो चुका है, ऐसा फोटो उन्हीं से मंगवाया, उसी बच्चे से मंगवाया किडनैपर्स ने और आगे फॉरवर्ड कर दिया उसके पेरेंट्स के नंबर पे, लाइक दिस. ये देखो ये खुद से किया उसने। अब ये चाहे एज अ गेम के लेवल के फॉर्म में किया जाए, देखो टीन एज है, गेम का बहुत चस्का है, तो हो सकता है जैसे आपने एक बीच में पता है कई सारी गेम्स इस तरह से आई थी जहाँ पे लोग यहाँ कूद रहे हैं वहाँ कूद रहे हैं, पता है इंडिया में भी वो गे, गेम बैन हुआ था। तो इस तरह के कई हार्मफुल सिचुएशंस थे कि छत पे जाओ, आइसोलेट करो, यहाँ से कूदो वहाँ से कूदो। तो शायद ये गेम में भी हो सकता है या फिर कुछ ब्लैकमेलिंग करके भी हो सकता है, कुछ उनके राज पता चल गए हों, इस तरह से भी हो सकता है, या फिर एज अ किसी भी तरह से उनको मैनिपुलेट ब्लैकमेल करके। तो एफबीआई की वेबसाइट से जो क्या पता चला है हमें कि ऑल्दो वर्चुअल किडनैपिंग जो है वो बहुत सारे फॉर्म्स में हो सकती है, जैसे मैंने आपको बताया गेमिंग हो गई, ब्लैकमेल हो गया, या मेंटली उनको साइकोलॉजी ब्लैकमेल करके, या फिर उसको कुछ उनके पास उनके प्राइवेट फोटोज़ हो, डेटा हो, तो उस तरह से उनको मैनिपुलेट किया जाता है। लेकिन किडनैपिंग जो है बहुत तरह की होती है, लेकिन इसका मकसद जो है एक ही होता है, बोले तो it is always an extortion scheme, मतलब कि पैसा निकलवाना, क्योंकि फिजिकली प्रेजेंट तो होते नहीं, उनको उनसे कुछ लेना देना होता नहीं, उनको मारना नहीं, फिजिकली हार्म तो पहुंचाना नहीं है, क्योंकि वो प्रेजेंट ही नहीं है किडनैपर्स, तो फिजिकली हार्म कैसे पहुंचाएंगे। बस रैंसम के लिए जो है उनको इस तरह से किया जाता है, थ्रेटन किया जाता है, डराया जाता है कि भाई अगर नहीं पैसे दोगे तो आपके बच्चे के साथ वायलेंस हो सकता है या फिर हम मार भी देंगे, इस तरह की भी धमकी देती हैं। लेकिन ट्रेडिशनल वाले फंडे इसमें नहीं होते। वर्चुअल किडनैपर जो है एक्चुअली तो किडनैप करते ही नहीं है किसी को, तो इस तरह से वो बस डिपिक्ट करते हैं, धमकियां देते हैं, विक्टम को जो है कोर्स करते हैं कि भाई आप कोई क्विक रैंसम प्रोवाइड कराओ before the scheme falls apart, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है अगर थोड़ा सा पेरेंट्स केयर करे तो इस पे आराम से जो है इसको अनरिवील किया जा सकता है, इस पे पर्दा जो है इसका फाश किया जा सकता है। जैसे मैं आपको बताऊंगा कि एक हुआ था सीनेट के साथ, राइट। तो एक्सपर्ट्स क्या बिलीव करते हैं कि जैसे जैसे अब जो आपको पता है एआई आता जा रहा है, तो एआई की वजह से ये और ख़तरनाक हो गया। अब आपको पता है जैसे आपने रश्मिका मंदाना वाला वीडियो देखा होगा तो आपने देखा कि कैसे चेहरा जो है लगाया जा सकता है, तो वो तो यहाँ पे भी हो सकता है, आवाज़ भी लगाई जा सकती है, उनको वॉइस नोट्स भेज सकते हैं फैमिली को, एआई से उसकी आवाज़ नॉर्मल रिकॉर्ड कराई, वो आवाज़ मैच करके उसकी वॉइस के साथ एडिट करके कि भाई कि मैं स्ट्रेस में हूँ, मुझे बचा लो, मुझे ये कर लो। जैसे सेम क्या हुआ था, जैसे मैंने आपको बताया एरिजोना में वुमेन ने testified in the US senate में बताया कि उसको एक ऐसा कॉल आया जहां उसने कॉल उठाया तो उससे उसकी अननोन नंबर से कॉल आया, तो उसकी आवाज़ जो थी वो उसकी बेटी की थी, वो रो रही थी। उसने बोला कि किसी बैडमैन बोले तो किसी किडनैपर, कोई गंदे आदमी ने उसे किडनैप कर लिया है। और फिर उस आदमी ने फ़ोन लिया और कुछ जो है पैसे मांगे, और ये अमाउंट जो है इतना एक्सट्रीम भी नहीं होता है कि आदमी को को ज़्यादा ये हो कि मतलब वो थोड़ी बहुत बीच की अमाउंट होती है कि वो दे दे, क्योंकि ज़्यादा अमाउंट भी रहेगा तो फिर ज़्यादा लोगों को पता चलेगा, वो टाइम टेकिंग होगा, तो उनका जो है राज खुल ना जाए। तो उसने छोड़, लेकिन उसने वो लेडी ऑलरेडी सीनेट में तो उसको ऑलरेडी वो समझदार थी, तो उसने कॉल कट किया, अपनी बेटी को फ़ोन किया। बेटी ने बोला कि वो तो बहुत सेफ है, वो आराम से है, वो अपने अपनी जगह पे है जहाँ उसे होना चाहिए था। तो एक्सपर्ट्स का ऐसा करना है कि कोई क्लियर डेटा तो अभी हमारे पास नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा ये चीज़ें नहीं हो रही हैं, लेकिन जैसे जैसे एआई अब और इतना ज़्यादा पावरफुल होते जा रहा है, चैट जीपीटीज़ आ गई हैं, गूगल बार्ड आ गया है, तो आपको पता है कि ये सारी चीज़ें अभी बढ़ सकती हैं। तो क्या करना है इसके लिए आपको आपको अपनी फैमिली में अगर कोई टीनेज लड़का है, लड़, खास करके लड़कियां हैं, तो हो सकता है कि लोग उनकी फेक फ़ोटोज़ बनाएं, एआई यूज़ करके उनकी जो है न्यूड फ़ोटोज़ बना जाएं, इस तरह से ब्लैकमेल करें और फिर उनको बोले कि इस तरह से उनको इस केस में फंसाना काफ़ी आसान हो गया है। इसीलिए जैसे देखा कि ये जो एज ग्रुप है खास करके 14 टू 18 इयर्स, इन 17 18, तो ये एज ग्रुप में आपको अपनी फैमिली के बच्चों पे भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना है, उनको बचा के रखना, उनको बताना है कि ऐसी चीज़ें होती है। अगर आप उनसे छुपाओगे ये न्यूज़ तो उनको पता भी नहीं चलेगा कि ऐसी चीज़ होती हैं। तो आप उनको ये कंफर्ट दे सकते हो कि भाई ऐसा कुछ हो बच्चा तो हमारे पास आना, हम तुम्हें समझेंगे। उन पे गुस्सा करने के बजाय आपको उनको समझना होगा ताकि उनको आपका पैसा तो बचे ही और उन्हें जो मेंटल टॉर्चर झेलना पड़ेगा उससे भी बच पाएँ। तो गाइज इस तरह से जो कई यूनिक न्यूज़ आपको हम पहुंचाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे आपको जो है इस तरह की जो है मज़ेदार केस स्टडीज़ मिलती रहेगी। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.